तो सभी आंगनबाड़ी बहनें इस वीडियो को आप लोग ध्यान से देखिएगा। जैसे कि icds विभाग ने एक लेटर जारी किया है जिसमें कि आपके आंगनबाड़ी केंद्र खोलने एवं बंद करने का जो समय है उसको आज से निर्धारित कर दिया गया है। यानी कि आज से जो आपका आंगनबाड़ी केंद्र है वो कितने बजे से कितने बजे तक खुलेगा, इसकी जानकारी आपको इस लेटर के माध्यम से बताने वाले हैं। तो वीडियो को आप लोग पूरा ज़रूर देख लीजिएगा। अगर आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आती है तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जैसे कि आप लोग देख पाएंगे कि ये जो लेटर है वो सत्ताईस बारह दो हज़ार बाईस को जारी किया गया है, यानी कल शाम को ये लेटर आया है और आज से आप लोगों का जो नियम है वो अट्ठाईस बारह दो हज़ार बाईस से ये नियम लागू होने वाला है। ठीक है, तो चलिए यहाँ पे आगे देखते हैं क्या लिखा गया है। संचिका संख्या है छः हज़ार तीन सौ चौरानवे और यहाँ पे जो इस लेटर को भेजने वाले हैं वो निदेशक icds बिहार पटना। और किनको ये लेटर जारी किया गया है तो सभी जिला पदाधिकारी यानी बिहार के सभी डीएम को ये लेटर जारी किया गया है। जैसे कि यहाँ पे लिखा गया है विषय में, मौसम की प्रतिकूलता की स्थिति में आंगनबाड़ी केंद्रों के खोलने एवं बंद होने का समय निर्धारित करने के संबंध में, यानी कि जो आप लोगों का आंगनबाड़ी केंद्र खुलता है एवं बंद होता है उस समय को यहाँ पे चेंज कर दिया गया है। एक नए समय पे आपका आंगनबाड़ी केंद्र खोला जाएगा एवं बंद किया जाएगा। देखिए यहाँ पे प्रसंग में इसके पहले भी एक इस प्रकार से लेटर जारी किए गए थे कि अगले आदेश तक जो आंगनबाड़ी केंद्र है वो अभी चल रहे थे, उसी के अनुसार यहाँ पे ये पत्रांक जारी किया गया था। तो देखिए यहाँ पे आगे लिखा गया है, महाशय उपरोक्त विषय के संबंध में कहना है कि प्रदेश में अत्यधिक ठंड का प्रकोप जारी है। यानी कि आप लोग देख पाएंगे कि जिस प्रकार से ठंड बढ़ रही है उसी को देखते हुए ये लेटर जारी किया गया है, जिससे आंगनबाड़ी केंद्र पर संचालित स्कूल पूर्व शिक्षा कार्यक्रम हेतु आने वाले छोटे-छोटे बच्चे प्रभावित हो सकते हैं। जी हाँ, जाहिर सी बात है, जिस प्रकार से ठंड पड़ रही है तो जो छोटे-छोटे बच्चे हैं वो आंगनबाड़ी केंद्र पे आते हैं और दरी चट पे बैठते हैं, तो उस हिसाब से उनको ठंड लग सकती है। इसको देखते हुए ये निर्णय लिया गया है। ठीक है, उल्लेखनीय है कि मौसम की प्रतिकूलता की स्थिति में जिला स्तर पर यथास्थिति विद्यालयों के खुलने एवं बंद होने का समय निर्धारित किया जाता है। तो समय यहाँ पे क्या बताया गया है, आइए आपको दिखाते हैं। अतः बच्चों के स्वास्थ्य पर पड़ने वाले प्रतिकूल प्रभाव की संभावनाओं को देखते हुए दिनांक सत्ताईस बारह दो हज़ार बाईस से अगले आदेश तक पूर्व से निर्धारित आंगनबाड़ी केंद्रों की संचालन की अवधि परिवर्तित कर 12 बजे से 2 बजे अपराह्न तक निर्धारित की जाती है। यानी कि ये जो लेटर जारी किया गया है वो सत्ताईस बारह दो हज़ार बाईस को जारी किया गया है और ये जो नियम है आप लोगों का आज से ही ये नियम लागू होने वाला है। यानी अट्ठाईस बारह दो हज़ार बाईस से आप लोगों का जो आंगनबाड़ी केंद्र है वो 12 बजे से लेके 2 बजे अपराह्न तक चलाया जाएगा। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे लिखा गया है उक्त अवधि में स्कूल पूर्व शिक्षा कार्यक्रम स्थगित रहेगा। यानी कि इस अवधि में जो बच्चों को स्कूल पूर्व शिक्षा दी जाती है वो कार्यक्रम स्थगित रहेगी।
तथा बच्चों को गर्म खाना खिलाकर वापस घर भेज दिया जाएगा। यानी कि इस दो घंटे के कार्यक्रम में बच्चों को बुलाना है और उनको गर्म पका भोजन जो है वो खिलाना है और फिर से वापस उनको घर भेज देना है, जिससे माननीय सर्वोच्च न्यायालय के आंगनबाड़ी केंद्रों पर 300 दिनों तक का पूरक पोषाहार के निर्बाध आपूर्ति करने के आदेश का अनुपालन सुनिश्चित किया जा सके। तो इस प्रकार से देख सकते हैं कि जो छोटे-छोटे बच्चे आपके आंगनबाड़ी केंद्र में आते हैं वो ठंड से प्रभावित न हो, इसके लिए विभाग ने ये लेटर जारी किया है। और आप लोगों को आज से जो आंगनबाड़ी केंद्र का जो संचालन है वो बारह बजे से दो बजे तक ही करना है। तो आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके अन्य आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।